आज का हमारा टॉपिक है variation in small g due to rotation of earth, यानी कि gravitational acceleration में कैसे चेंज आता है due to rotation of earth and due to latitudes. Longitudes and latitudes जो होते हैं किसी भी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स होते हैं ऑन सरफेस ऑफ अर्थ। तो अगर हम एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाएंगे अर्थ के ऊपर तो latitude चेंज हो जाएगा, जिसकी वजह से gravitational acceleration भी चेंज हो जाएगा। तो उसी को हम देखते हैं। साथ ही हम देखते हैं कि अगर अर्थ अपनी एक्सिस पे रोटेट करना बंद कर दे, स्टॉप कर दे, तो तब gravitational acceleration की वैल्यू में क्या चेंज आएगा और जिसकी वजह से जो डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स हैं उनके वेट पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो उसे हम कवर करेंगे। तो आप ये देखिए कि हमारी अर्थ जो है, वैसे तो आपने पिछले लेक्चर में मेरे ये सीखा था कि थोड़ी सी ओवल शेप में होती है, जिसकी वजह से इक्वेटर पे रेडियस ज़्यादा होती है अर्थ की और पोल्स पे कम होती है। लेकिन यहाँ इस डेरिवेशन को करने के लिए हम अर्थ को बिल्कुल स्फेरिकल शेप में मान रहे हैं। तो अर्थ जो है वो परफेक्टली स्फेरिकल हम लेट कर रहे हैं और ये इसकी एक्सिस ऑफ रोटेशन है। एक्सिस ऑफ रोटेशन का मतलब इसके अबाउट अर्थ रोटेट कर रही है विद ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी। तो अर्थ के ऊपर जितने भी ऑब्जेक्ट्स रखे हुए हैं वो भी अर्थ के साथ साथ सर्कुलर मोशन में है। भाई अगर कोई पार्टिकल यहाँ रखा हुआ है, इक्वेटर पे है, इक्वेटर पे जो रेडियस है वो आर है, कैपिटल आर है, तो इक्वेटर पे वो घूम के वापस वहीं से वहीं आ जाता है पार्टिकल। अर्थ जो है वो वेस्ट टू ईस्ट, इधर की तरफ ईस्ट डायरेक्शन है, इधर वेस्ट डायरेक्शन है, ये नॉर्थ डायरेक्शन है और ये साउथ डायरेक्शन है। वेस्ट टू ईस्ट अर्थ जो है वो रोटेट करती है अपनी एक्सिस पे, जिसकी वजह से कोई भी पार्टिकल एम मास का वहीं से वहीं आ जाता है, एक सर्किल में मोशन करता है। तो कोई भी बॉडी अगर सर्कुलर मोशन करती है तो उसके लिए उसे सेंट्रीपिटल फोर्स की ज़रूरत होती है। अगर उसे सेंट्रीपिटल फोर्स नहीं मिल रहा है तो बॉडी सर्कुलर मोशन नहीं कर सकती। या हम ये कह सकते हैं कि अगर कोई बॉडी सर्कुलर मोशन करती है तो उस बॉडी के ऊपर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है। सेंट्रीफ्यूगल क्या होता है कि सेंट्रीपिटल अगर नहीं मिल रहा तो उसे आप बोल देते हैं कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक इमेजिनरी फोर्स होता है। तो अगर कोई एम मास की कोई बॉडी है और वो थोड़ा सा इक्वेटर से ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ रखी हुई है, तो तब हमें एक जनरल पॉइंट हम देख रहे हैं। इस पॉइंट के ऊपर, मान लें पॉइंट का नाम है P, इस पॉइंट के ऊपर gravitational acceleration की वैल्यू में क्या चेंज आएगा वो हमें देखना है। तो यहाँ पर ये जो बॉडी है ये छोटी रेडियस में रोटेट कर रही है, ए इस वाले सर्किल में रोटेट कर रही है। तो इस सर्किल की जो रेडियस है वो स्मॉल आर है। स्मॉल आर जो है वो डिफरेंट है then capital R, capital R से छोटी है ये स्मॉल आर। जैसे जैसे हम इक्वेटर से नॉर्थ पोल की तरफ जाएंगे, ये आपका नॉर्थ पोल हो गया, या साउथ पोल की तरफ जाएंगे, ये साउथ पोल हो गया, तो स्मॉल आर की वैल्यू यानी कि एक्सिस ऑफ रोटेशन की वैल्यू जो है वो डिक्रीज होती चली आएगी, कम होती चली आएगी। तो स्मॉल आर डिक्रीज होता चला जाएगा। लेकिन यहाँ पर अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो उसको घूमते वक्त वहाँ पर उसके ऊपर क्या लग रहा है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो होता है सर्किल से बाहर की तरफ को लगता है, तो ये सर्किल से बाहर की तरफ को लग गया सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वैल्यू आपको पता है एम आर ओमेगा स्क्वायर होता है। सेंट्रीपिटल फोर्स या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के दो फॉर्मूलाज होते हैं, एक तो होता है M V square upon R और एक होता है एम आर ओमेगा स्क्वायर, दोनों एक दूसरे के इक्वल होते हैं। तो इतना क्या लगेगा यहाँ पर, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा। मान लिया इस एम मास के या पी पॉइंट के को अगर हम ज्वाइन कर दें अर्थ के सेंटर से, सेंटर का नाम है ओ, तो ये आपने ज्वाइन कर दिया, तो ये रेडियस कितनी आ गई, अर्थ की रेडियस के इक्वल आ गई आर। तो यहाँ जो वेट वर्क कर रहा है सेंटर की तरफ वो वर्क कर रहा है एम जी, और यहाँ पर जो इसके latitude है, ये latitude एंगल हम लेट कर रहे हैं, कितना है ये, अल्फा latitude एंगल है। तो अब हम इस एम आर ओमेगा स्क्वायर के दो कंपोनेंट्स कर देंगे, दो टुकड़े कर देंगे। किसी भी वेक्टर को आप दो डायरेक्शंस में ब्रेक कर सकते हो, तो हम इसे दो डायरेक्शन में ब्रेक करेंगे। एक तो डायरेक्शन एम जी के अपोजिट यानी कि इस तरफ, और एक डायरेक्शन अर्थ के ऊपर टेंजेंट की डायरेक्शन। तो ये दो डायरेक्शंस में ब्रेक करने के लिए आप ये देखो कि ये वाला एंगल अगर अल्फा है तो ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा, अल्फा। अगर दो पैरेलल लाइंस हैं और उसे एक, अ, लाइन कट करती है तो ये जो एंगल होते हैं इन्हें बोलते हैं हम ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल्स, और alternative interior angles are equal. तो if this angle is alpha, latitude angle बोलते हैं इसे, तो ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा, अल्फा हो जाएगा। तो ये वाला अल्फा है तो इसके अपोजिट वाला एंगल ये वाला भी कितना हो जाएगा, अल्फा हो जाएगा, क्योंकि अगर दो लाइंस इंटरसेक्ट करती हैं तो ये दोनों जो होते हैं ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स होते हैं, और वर्टिकली अपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो आपस में क्या होते हैं, इक्वल। ये वाले क्या थे, पहले वाले ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल्स थे। तो यहाँ पर ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, यानी कि M G, M R omega square का जो कंपोनेंट इस डायरेक्शन में आएगा, अल्फा वाली डायरेक्शन में आएगा, ये वाला आ जाएगा M R omega square cos alpha, और ये वाला जो कंपोनेंट आ जाएगा ये वाला आ जाएगा M R omega square sine alpha. यहाँ पे कोस क्यों आया है, जिस तरफ जो है अल्फा एंगल होता है उधर वाला कंपोनेंट कोस में आता है, जिधर एंगल नहीं होता उधर वाला साइन में आता है। तो अब हमें ये देखना है कि सेंटर की तरफ जो रिजल्टेंट फोर्स लगेगा, एम जी जो है वो डेफिनेटली ग्रेटर देन है M R omega square cos alpha से, तो एम जी में से माइनस हो जाएगा M R omega square cos alpha, तो रिजल्टेंट फोर्स आ जाएगा टुवर्ड्स द सेंटर। तो resultant force on m mass towards the centre of the earth. तो अर्थ के सेंटर की तरफ रिजल्टेंट फोर्स लगेगा, F is equal to gravitational force जो एम जी है, जहां पर जी जो है वो वैल्यू है gravitational acceleration की जो होनी चाहिए अगर अर्थ रोटेट ना कर रही होती तब, तो यहाँ पर एम जी होती, तो माइनस क्या हो जाएगा M R omega square cos alpha. Resultant force जो होता है वो मास इंटू एक्सेलरेशन के होता है, तो लेट जो रिजल्टेंट एक्सेलरेशन आएगा यहाँ पर वो आएगा जी डैश, एम जी में से M R omega square cos alpha minus होने की वजह से जो रिजल्टेंट एक्सीलरेशन है towards the centre of the earth that is G dash. तो जी डैश की वैल्यू जी से डिफरेंट है और हमें इन्हीं में रिलेशनशिप फाइंड आउट करनी है। तो M G minus M R omega square cos alpha, M M M आमने सामने सारे कॉमन आके कैंसिल हो जाएंगे, तो G dash is equal to G minus R omega square cos alpha. तो यहाँ पे आप देखिए कि जैसे जैसे हम पोल की तरफ जाते जाएंगे स्मॉल आर की वैल्यू डिक्रीज होती चली आएगी, तो डिक्रीज जो होती चली आएगी ये वैल्यू कम होती चली आएगी, तो जी डैश की वैल्यू इंक्रीज होती चली आएगी। यानी as we move from equator towards poles the value of gravitational acceleration increases. और सबसे ज़्यादा gravitational acceleration कहाँ होगा? नॉर्थ पोल पे एंड साउथ पोल पे होगा, because there small R will be equal to zero. At north and south pole G dash is equal to किस चीज़ के हो जाएगा? जी के, माइनस जीरो, स्मॉल आर की वैल्यू जीरो, यानी G dash is equal to G. तो ये जो जी डैश की वैल्यू है ये मैक्सिमम वैल्यू है, ठीक है। एंड एट इक्वेटर, इक्वेटर पे स्मॉल आर की जगह पे हम क्या रख देंगे? कैपिटल आर रख देंगे, और वहां पर वैल्यू जो होगी वो मिनिमम वैल्यू होगी। अभी आप ये देखिए स्मॉल आर को हम कैपिटल आर में कैसे कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि स्मॉल आर की वैल्यू जो है पोजीशन टू पोजीशन चेंज हो रही है, तो हमें इसे इस latitude एंगल के टर्म में लिखना है और रेडियस कैपिटल आर के टर्म में लिखना है। तो ये जो ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पर ये 90 डिग्री का एंगल आ रहा है, तो इस ट्रायंगल में देखो अगर आप कोस अल्फा का फॉर्मूला लगाओगे तो बेस अपॉन हाइपोटेनस, इस ट्रायंगल को मैं दोबारा से बना के दिखा दूं, ये ट्रायंगल कुछ इस तरीके से है कि यहाँ 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, ये वाला एंगल अल्फा है और ये वाला जो हाइपोटेनस है ये कैपिटल आर है, और ये जो है अल्फा के साथ वाला जो होता है वो बेस होता है, बेस कितना है? स्मॉल आर है। तो अगर हम इस ट्रायंगल में देखें, लेट ये वाला पॉइंट आपका सी है, तो triangle P C O, in triangle P C O अगर हम कोस अल्फा देखें, cos alpha is equal to base upon hypotenuse, base कितना है आपका स्मॉल आर हाइपोटेनस कितना है, capital R, small R capital R. तो स्मॉल आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, कैपिटल आर इधर मल्टीप्लाई में आएगा कोस अल्फा के साथ में, तो small R is equal to capital R cos alpha. इसे हम कहाँ पुट कर देंगे, इक्वेशन नंबर 1 में। तो putting in equation number 1 we will get G dash is equal to G minus R omega square, एक कोस अल्फा पहले से एक और आ गया तो कोस स्क्वायर अल्फा। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि अगर अल्फा की वैल्यू 90 डिग्री है नॉर्थ पोल पे या साउथ पोल पे, latitude एंगल 90 डिग्री है, तो वहां पर कोस 90 की वैल्यू 0 हो जाएगी और जी डैश की वैल्यू जी के इक्वल होगी, सबसे ज़्यादा होगी। और अगर हमारी अर्थ जो है वो अपनी एक्सिस पर रोटेट करना बंद कर दे, तो if earth stops rotating, stops rotating on its axis, तो देन ओमेगा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 0। तो ये पूरा टर्म 0 हो जाएगा, तब भी जी डैश की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जी के। यानी कि सभी जगह पर gravitational acceleration की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी। पोल्स पे तो उतनी ही रहेगी बिकॉज पोल्स पे तो पहले से ही मैक्सिमम है, G dash is equal to G है, लेकिन पोल्स को छोड़ के बाकी सभी जगह पे gravitational acceleration बढ़ जाएगा, यानी कि ऑब्जेक्ट्स का जो वेट है एम जी डैश वो इंक्रीज हो जाएगा। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आया है। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।